जनाब डिप्टी स्पीकर सर, आज की जो डिमांड्स है,
Prashant Reddy bill, Prashant Reddy bill.
revenue registration and relief, excise administration, commercial taxes administration, transport administration, home administrations, animal husbandry and fisheries, cooperation, civil supplies and administration. Sir, मैं आज के डिमांड्स में सबसे पहले ये डिमांड करना चाहता हूँ कि मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन का एक पुराना डिमांड है सर। हम हमेशा ये कहते हुए आए हैं कि नोटरी के डॉक्यूमेंट्स को रजिस्टर्ड करना चाहिए। कई इलाके हैं, या वो पुराना शहर होने दीजिए या नया शहर होने दीजिए,
సరే.
कई आबादियां बसे हुए हैं और आपसे डिमांड है कि आप इमीडिएटली जितने भी नोटराइज्ड डॉक्यूमेंट्स हैं वो सारों को रजिस्टर्ड कीजिए। और सी एम साहब लास्ट ईयर के बजट सेक्शन में ठहर कर जनाब akbaruddin owaisi साहब ये डिमांड करे थे कि जितने भी नोटराइज्ड डॉक्यूमेंट्स उसको रजिस्टर्ड करिए या मौका दीजिए रजिस्ट्रेशन करने का, तो सी एम साहब अश्योरेंस दिए थे कि हम ज़रूर उसको क्या बोलते तो गौर करेंगे और वो काम करेंगे। सर, और एक एक चीज़ ये है, मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन लास्ट कई सेक्शन से यहाँ पर असेंबली में आपके दरमियान में ठहर कर, आपके सामने ठहर कर यहाँ के मिनिस्टर साहब से रिक्वेस्ट किए कि बंडला गुड़े के अंदर एक गवर्नमेंट लैंड ऑलरेडी है सर, उस एरिए में रजिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट नहीं है, तो गवर्नमेंट की तरफ से एक पॉजिटिव आंसर मिला था, इमीडिएटली हम लोग रजिस्ट्रेशन के लिए जगह आप दीजिए, हम बनाएंगे रजिस्ट्रेशन ऑफिस, एक वहाँ पर रजिस्ट्रेशन होना चाहिए सर। और एक एक चीज़ इम्पॉर्टेंट ये है, शहर हैदराबाद के अंदर जितने भी रजिस्ट्रेशन के आज ऑफिसेस हैं, तकरीबन seventy percent registration offices first floor के ऊपर है और ओल्ड एज लोग जो रहते हैं, जो रजिस्ट्री कराने के लिए आते हैं ना, उस बिल्डिंगों में लिफ्ट की फैसिलिटी है। आप से ये हमेशा पुराना मुतालबा है, जितने भी रजिस्ट्रेशन ऑफिस है आप अपने गवर्नमेंट के लैंड देख लीजिए, जी एच एम सी के लैंड देखिए, वहाँ पर रजिस्ट्रेशन ग्राउंड फ्लोर पर आप जब बनाएंगे तो काफ़ी ओल्ड एज लोगों को लिए सहूलत मिलेगी। और कई रजिस्ट्रेशन ऑफिसेस है सर जहाँ पर बैठने के लिए जगह नहीं है, जहाँ पर बाथरूम्स नहीं है यूज़ करने के लिए, लोग जो आते हैं विजिटर्स क्या बोलते हैं, सो ये चीज़ को कभी भी आप ये चीज़ को ध्यान में रखिए और इमीडिएटली ये कामों को कराइए सर।
और एक एक ये एक्साइज एडमिनिस्ट्रेशन के ऊपर मैं आपसे कहना चाह रहा हूँ सर, मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन और एम I am party की जानिब से हमेशा एक मुतालबा रहा, जितने भी रेसिडेंशियल एरिया है, मसाजिद है, मंदिर है, चर्च है, गुरुद्वारा है, इसके सौ मीटर्स के सराउंडिंग के अंदर लिकर शॉप्स नहीं होना चाहिए। आज आप जाकर कई कॉलोनीज में देखते हैं रेसिडेंशियल एरियो के अंदर लिकर शॉप्स है, वहां पर मसाजिदों के करीब लिकर शॉप्स है। जितनी भी आवाम गवर्नमेंट हमारे पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव्स को नुमाइंदगी करे, हम हो या आप लोग हो, आप आप और हम मिलकर एडमिनिस्ट्रेशन को लेटर्स दिए तो यहाँ से शिफ्ट करो बोल के, मगर आज तक भी वो काम पूरा नहीं हुआ है। मैं ख़ास तौर से आपसे गुजारिश करता हूँ ये काम भी देखिए। सेकेंडली सर, ये लिकर शॉप जितने भी है एक टाइम की पाबंदी करे आइए साहब उसकी, आप कोई टाइम की पाबंदी नहीं है। सुबह मॉर्निंग खोलता है, उन्हें अपना दिल बोले वक्त बंद करता है। और एक एक सर एक नया ट्रेंड चालू हो चुका है, ये पिछले चार साल पांच साल के अंदर हुआ है। जहां पर भी लिकर शॉप रहती है उसके बाजू के एक खाली मलगी देखकर वो उस लिकर शॉप वाला क्या कर रहा, परमिट रूम बोल के एक बना दे रहा वहां पर। वो परमिट रूम क्या है सर, एक रोड के ऊपर तमाशा बना हुआ है, उन्हें लिकर लेता है, परमिट रूम को जाकर अंदर बैठ के पीना है। परमिट रूम बोले तो बॉटल लिए फुटपाथ पे ठहरे हुए, फैमिलीज जाते, अवाम जाती, पब्लिक जाती, हर एक को डिस्टर्बेंस, कोई शरीफ रहता कोई बदमाश रहता पीने वाला, एक पब्लिक को तकलीफ दिया जा रहा है। सर मैं अब ट्रांसपोर्ट एडमिनिस्ट्रेशन के ऊपर कहना चाह रहा हूं सर, दो हज़ार चौदह के अंदर सर हैदराबाद सिटी के अंदर तीन हज़ार आठ सौ आर टी सी बसेस थे। आपको सुनकर हैरत होगी साहब, वो रिड्यूस होते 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 आज दो हज़ार आठ सौ आर टी सी बसेस हो चुके हैं, हजार आर टी सी बसेस कम करे हैं। साल को साल आबादी बढ़ते जा रही है। गवर्नमेंट एक प्रपोज एक गवर्नमेंट एक ये, एक गवर्नमेंट को क्या बोलते हैं तो स्लोगन देना चाहिए सर कि पब्लिक ट्रांसपोर्ट को यूज करो बोलकर। आज पब्लिक ट्रांसपोर्ट को आगे बढ़ाने की जगह आज आर टी सी बसेस का हालत देख सकते हैं आप, तीन हज़ार आठ सौ से लेकर दो दो हज़ार आठ सौ पब्लिक बसेस आरटीसी बसेस हो गए हैं। और कॉमन इसकी तरफ से क्या हो रहा सर, आज हमारे पिछले दो साल से कोविड की तरफ से स्कूल्स बंद थे, कॉलेजेस बंद थे, तकरीबन आर टी सी बसेस के अंदर कमी किया गया था क्राउड को देखते हुए, पब्लिक में स्कूल कॉलेजेस के बच्चे और गवर्नमेंट के एम्प्लॉयज़ कम यूज़ कर रहे हैं बोलकर। आज डिमांड बढ़ चुका है सर आज, और ये आर टी सी बसेसों को इंक्रीज नहीं करे हैं, उसकी तरफ से आवाम को तकलीफ हो रही है। और सर मेन चीज़ क्या था, शहर हैदराबाद के अंदर जितने भी बाई लेन्स पुराने बस्तियां हैं, जैसा ओल्ड सिटी में सर मेरी बहादुरपुरा कॉन्स्टिट्यूंसी है, चंद्रायन गुट्टे के अंदर बाबा नगर इलाका है, याकुतपुरा है, मलकपेट है, सनत नगर एरिया है, एर्रागड्डे के एरिया है, कारवान है, टोली चौकी है, ये बाई लेंस के एरिया है सर। ये यहाँ पर आर टी सी की जानिब से मिनी बसेस चलाए जाते थे, आज टोटल जीरो परसेंट कर चुके हैं मिनी बसेस को। कोई जगह मिनी बसेस ऑपरेट नहीं हो रही है। ये हमारे बाई लेंस में जहां पर लोग निकलते थे, मिनी बसेस को यूज करते थे, वहां पर से भी मिनी बसेस खत्म हो चुके हैं सर। और एक एक सर मैं आपसे गुजारिश करता हूं सर, गवर्नमेंट ऑफ तेलंगाना एक स्पेशल फंड रिलीज करते बोले थे आर टी सी को, ये आप इमीडिएटली उस सारे चीज़ों का रिलीज, वो फंड को रिलीज कराने लगाइए। और समर स्टार्ट हो रहा है सर, समर स्टार्ट होने की तरफ से बस बस शेल्टर्स शहर हैदराबाद में तकरीबन अस्सी परसेंट से ज़्यादा बस शेल्टर्स नहीं है। और आपको सुनकर ताजुब होगा स्पीकर साहब, बस शेल्टर्स कहाँ लगाए जा रहे हैं? ए सी के बस शेल्टर्स लगाए जा रहे हैं, जुबली हिल्स में लगाए जा रहे हैं, माधवपुर में लगाए जा रहे हैं, हाईटेक सिटी में लगाए जा रहे हैं। क्या आवाम वहां पर बस की सफर करती है? बस का सफर करने वाला कौन है साहब? गरीब आदमी, मिडिल क्लास आदमी है, वो सफर करता है याकुतपुरे में, चार मीनार में, बहादुरपुरे में, चंद्रायन गुट्टे में, कारवान के अंदर, सनत नगर के अंदर और दूसरे कई इलाकों के अंदर। यहां पर बस की सर्विसेज चलते हैं। यहां पर ए सी के बस शेल्टर्स तो जाने दीजिए सर, नॉर्मल बस शेल्टर नहीं है। आज धुपकाला चालू हो चुका है, कहां पर ठहरना सर? बड़े बुढ़े लोग हैं, बच्चे स्टूडेंट्स हैं, धूपों में बसों का इंतजार कर रहे हैं। हद तो ये हो गई सर, पेटला बुरुज मेटरनिटी हॉस्पिटल है, उसके सामने बस स्टैंड है, उस बस स्टैंड के ऊपर आप जाकर देखिए, बस स्टैंड वहां पर एक कोई शेड नहीं है। जो पेटले औरतें दवाखाने से निकलते हैं उस तकलीफ में वहां ठहर कर क्या बोलते तो बस का इंतजार कर रहे हैं। और सर और एक एक चीज मैं आपसे ये भी कहना चाह रहा हूं sir, after two thousand thirteen P R C Next P R C in two thousand seventeen P R C हुई थी सर ये। Now it's been more than five years, P R C is not announced. Telangana R T employees are waiting for P R C. They expected the salaries would grow along with the government employees, but it didn't happen. In December twenty twenty, C M K C R announced in the assembly that salary of R T C employees will be increased as on par with the government employees, but not given till now. Sir, in the year two thousand fourteen, T S R T C of Telangana has ten thousand six hundred buses, including one thousand five hundred private buses. But now only nine thousand six hundred buses are available, including three thousand two hundred private buses. In the year two thousand fourteen, the R T C has three thousand eight hundred buses, uh, uh, but now it is two thousand eight hundred. मैं अभी आपसे जो कह चुका हूँ। Instead of enhancing the number of buses, they are reduced thousand buses from the old city. Sir, कई रूट्स है, मैं पूरी तफसील में जाना नहीं चाह रहा हूँ सर। कई डिमांड्स है, कई लोग को टाइम मिलना है यहाँ पर आज डिमांड्स पूरे कंप्लीट करने के लिए। तो शॉर्ट एंड स्वीट मैं आपसे कह रहा हूँ सर, जैसा एग्जाम्पल
एक minute sir, sir transport minister नहीं है हाउस में, ट्रांसपोर्ट पे इश्यू चल रहा है, ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर नहीं है सर, नोट कर रहे हैं।
सर एग्जाम्पल के तौर पर जैसा ओल्ड सिटी होने दीजिए या न्यू सिटी होने दीजिए, आरटीसी बसेस क्या बोलते सो ये रूट्स पे चलते थे। आज कई रूट्स को क्लोज कर चुके हैं और आवाम में इतनी तकलीफ है सर, आप बयान नहीं कर सकते। जैसा फसलांगर फसलांसर अहमदनगर से रूट थी बस की, कैंसिल हो चुकी है। गोलकुंडा टू चार मीनार थी, कैंसिल हो चुकी है। अम्बत अम्बेट पे अंबरपेट टू चार मीनार था, कैंसिल हो चुका है। गोलकुंडा टू अफजलगंज रूट थी, कैंसिल हो चुकी है। टोली चौकी टू चार मीनार रूट थी, कैंसिल हो चुकी है। तारागड्डा टू चार मीनार रूट थी, कैंसिल हो चुकी है। मोती दरवाजा टू चार मीनार रूट थी, कैंसिल हो चुकी है। गोलकुंडा टू मेहदीपट्टनम आते थे सर, वो कैंसिल कर डाले रूट को। रियासत नगर से चार मीनार जाते थे, वो कैंसिल कर डाले। चार मीनार से बागे जहारा और याकुतपुरा होते हुए मिनी बसेस चलते थे, वो कैंसिल कर डाले। सिकंदराबाद से लेकर बारकस को डायरेक्ट रूट थी, वो कैंसिल कर डाले। सर मैं आपके सामने नेक्स्ट एडमिनिस्ट्रेशन, एक्साइज एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में तो अभी कह चुका हूं सर, और एक एक ट्रांसपोर्ट भी हो चुका है। होम एडमिनिस्ट्रेशन के ऊपर आना चाह रहा हूं सर मैं। होम एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर मैं आपके ज़रिए मिनिस्टर साहब से ये कहना चाह रहा हूँ सर, क्राइम हैदराबाद सिटी के अंदर काफ़ी हद तक बढ़ा है। आज आप देख सकते हैं ओपन फायरिंग्स हो रहे हैं सर, और कई क्राइम पे कंट्रोल नहीं किया जा रहा है। मैं मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की तरफ से ये आपसे कहना चाह रहा हूँ सर, ख़ास तौर से इस क्राइम को कंट्रोल करने के लिए आप एहतियात कराने लगाइए। सेकेंडली चीज़, जितने भी हैदराबाद सिटी के अंदर या लॉ एंड आर्डर के पी एस होने दीजिए या ट्रैफिक पुलिस स्टेशन होने दीजिए सर, वहाँ पर स्टाफ की कमी है, वहाँ पर स्टाफ को बढ़ाइए सर। और एक एक चीज़ सर, साइबर क्राइम आज सबसे ज़्यादा इंक्रीज हो रहा है, साइबर क्राइम इंक्रीज हो रहा है। ये सोशल मीडिया ऐसा निकल चुका है सर, ये उसके अंदर कई फ्रॉड्स किए जा रहे हैं और उसके लिए पुलिस डिपार्टमेंट और तेलंगाना गवर्नमेंट की जानिब से रोड नंबर ट्वेल्व के ऊपर एक साइबर क्राइम के लिए एक बहुत बड़ा टावर भी बनाया गया है। मैं मेरी पार्टी की जानिब से गवर्नमेंट को मुबारकबाद भी देता हूँ, एक अच्छा काम की आगे बढ़ी है गवर्नमेंट ले लेकर, ख़ास तौर से वो सारी चीज़ों के लिए वो देखिए। और एक एक सर पेंशन स्कीम है होम गार्ड्स की, उसको देखिए सर वो क्या है क्या नहीं क्या बोलते सो सर। और एक एक सिविल सप्लाईज एंड एडमिनिस्ट्रेशन के ऊपर कहना चाह रहा हूँ सर, पिछली गवर्नमेंट अनाउंसमेंट करी थी राशन कार्ड होल्डर्स को कि आप लोग राशन कार्ड के लिए अप्लाई करो बोल के। कई लाख आदमी हैदराबाद शहर के अंदर और तेलंगाना के अंदर राशन कार्ड के लिए अप्लाई करे हैं। तकरीबन सेवेंटी परसेंट लोगों को राशन कार्ड मिल चुका है, थर्टी परसेंट लोगों को मालूम भी नहीं है, जो अपने मकानों के ऊपर बैठे हुए हैं, इंतज़ार में है, आज इंक्वायरी को आएंगे या कल इंक्वायरी को आएंगे। जब कोई नहीं आया तो राशन कार्ड के ऑफिस को जब जाकर मालूम करे तो ये मालूम हुआ आपकी इंक्वायरी हो चुकी है और आप रिजेक्टेड हो चुके हैं। ना कोई ऑफिसर आया, ना कोई ऑफिसर की इंक्वायरी हुई है। ऐसे कई लाख लोग अभी भी बाकी है जिसको राशन कार्ड मिलना है। आप इमीडिएटली वो चीज़ों को भी दिखाने लगाइए सर। और एक एक चीज़, आबादी बढ़ रही है, राशन शॉप जितने भी है शहर के अंदर कम है। एक एक राशन शॉप की दुकान के ऊपर ढाई हजार से साढ़े तीन हजार मेंबर्स भरे हुए हैं एक एक, तो ओवर क्राउडेड हो जा रहा है। उसके लिए आपको राशन कार्ड के दुकानों को और इजाफा करना चाहिए, इससे बर्डन कम होता है। और आज के ज़माने में सर महंगाई का ज़माना है। पहले राशन कार्ड के अंदर चावल दिया जाता था, गेहूं दिया जाता था, तेल दिया जाता था, शक्कर दी जाती थी, और कई चीज़ें दिए जाते थे। आज राशन कार्ड के पर जब गरीब जाता है राशन की दुकान के ऊपर, कोई चीज़ों को उसको दिया नहीं जाता है, सिर्फ एक चावल दिया जा रहा है। इस महंगाई के ज़माने में गरीब आदमी कहाँ जाएगा सर, बोलिए आप? ना उसकी सख्त तेल लेने की है, ना शक्कर लेने की है, ना गेहूँ लेने की है, ना चावल ले सकता है। एक चावल मिल रही है खाली गवर्नमेंट की तरफ से। मेरी पार्टी की जानिब से ये डिमांड्स है, जितने भी राशन के अंदर आप आइटम्स को बढ़ाइए। और एक एक सर, मैं आखिरी में यही कहूँगा सर, मजलिस इत्तेहाद अल मुस्लिमीन जितने भी डिमांड्स रखी है आज के डिमांड्स के अंदर, उस सारे डिमांड्स को गौर करना चाहिए और इमीडिएटली हमारे डिमांड्स को पूरा करना चाहिए। शुक्रिया।